हेलो पेरेंट्स, स्वागत करते हैं आपको अपने YouTube channel K S furniture ideas के एक और video में। पेरेंट्स, आज के इस video में हमारा जो video होगा वो kitchen एसेसरीज के बारे में होगा, जो कि Hettich का tandem basket हमारा ये अठारह फाइव ट्वेंटी एम एम का है दोस्तों। ये सब लगा के हम आपको दिखाएंगे, ए टू जेड जानकारी आपको मिलेगी इस video में, तो video में बने रहें। ये जो देख रहे हैं आप दोस्तों, ये साइड का जो है tandem वाला वो होता है प्लैंक, जो कि साइड में ये लगता है, ये फाइव ट्वेंटी एम एम का है दोस्तों। इसके जितने भी पार्ट पुर्जे आते हैं सब इसी कवर में रहता है दोस्तों, जितना भी वो रहता है। जैसा कि ये देखिए पीछे लगने वाला क्लैंप है जिस पे हमारा प्लाई रखता है, इसको बैक साइड प्लैंक इसमें बोलते हैं, इसको ब्लैक बैक साइड वाला दोस्तों इसमें लगाते हैं। और इसी में दोस्तों आता है हमारा हेड वाला भी, जैसा कि ये देखिए प्लास्टिक का आता है। और मॉडल में और कंपनी में लेंगे तो ये दोस्तों ज़्यादातर मेटल का आता है या आयरन का रहेगा, लेकिन इसमें दोस्तों Hettich में जो है ये प्लास्टिक का आता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये टूट जाएगा, बहुत हार्ड होता है, तो आप बेफिक्र रहिए। तो चलिए सबसे पहले इसकी मोहड़ी का निशान लगा लेते हैं, क्योंकि मोहड़ी के हिसाब से ही अंदर का हमें सेट करना रहता है। जो कि सबसे पहले हम छः इंच का लगाते हैं जनरली, उसके बाद आठ इंच का लगाते हैं, उसके बाद तेरह या चौदह इंच का आता है। यही दोस्तों ज़्यादातर kitchen का हाइट होता है। तो अगर हम छः इंच का लगाते हैं दोस्तों, तो उसको छः इंच का जो मोहड़ी है उससे हाफ इंच का एक मार्किंग लगा लेते हैं, और उसी से ऊपर एक tandem basket का जो चैनल है दोस्तों उसी को हम लगा लेंगे। तो जैसा कि ऊपर देखिए मैंने हाफ इंच का निशान लगाया है, नीचे भी हमें यहाँ इस तरह से लगाना है। ऊपर का देखेंगे तो इसको यहाँ पे लगाना है। लेकिन दोस्तों आगे से कितना छोड़ना है, साइड से कितना छोड़ना है, वो सब हम आप, आपको आगे video में बता देंगे। तो video थोड़ा लंबा होगा, तो आप video में बने रहें, हम सब कुछ जानकारी आपको बताएंगे, ए टू जेड जानकारी आपको इस video में मिल जाएगा। यदि आप पूरा वॉच कर लेते हैं तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं होता है। अठारह फाइव ट्वेंटी का एक tandem basket का fitting आप इजीली कहीं भी लगा पाएंगे। तो सबसे पहले इसको मेजर में हम दिखा देते हैं। जैसा कि देखिए इसको हाफ इंच ऊपर लेंगे, हाफ इंच ऊपर लेने के बाद यहाँ से हमें मेटना काटकोना जिसको बोलते हैं उससे निशान लगा लेना है दोस्तों। जैसा कि ये देखिए हम लगा रहे हैं, इस तरह से आपको भी लगा लेना है। और उसके बाद इसका हाइट देख के इसके पीछे साइड भी लगा लेना है दोस्तों। तो चलिए मेजरमेंट में देख लेते हैं इसको। दोस्तों आप इंच में नहीं बल्कि एम एम में ही लगाइए। देखिए 145 एम एम है, तो इसको पीछे भी आप इसी तरह से लगा लीजिए, जो कि वहाँ पीछे नहीं चल रहा था पेन, तो हमने सेलो टेप का प्रयोग किया है। अभी सेलो टेप के हिसाब से हम मार्किंग करेंगे, क्योंकि थोड़ा भी दोस्तों ऊंचा नीचा होगा तो ये जो fitting होता है tandem वाला दिक्कत करता है, फिनिशिंग भी उतना नहीं आता है, तो उससे बेटर है कि आप थोड़ा एब्रो टेप वगैरह लगा के ही मार्किंग करें ताकि प्रॉपर मार्किंग हो सके। दोस्तों एक दो तीन एम एम का एडजस्टेबल इसमें होता है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन यदि आप एकदम एक्चुअल में बराबर लगाते हैं तो आपका जो tandem basket है स्लाइडर एकदम परफेक्टली चलता है, जिससे आपको शिकायत नहीं आता, कोई भी साउंड नहीं आता है, बहुत ही स्मूथ चलता है दोस्तों, क्योंकि ये टेलीस्कोपिक चैनल से अलग रहता है, थोड़ा सा ये डिफरेंस होता है। तो इस तरह से आप जो है मार्किंग करके दोनों तरफ कीला मार दीजिए 19 या 20 नंबर का, जैसा कि हम मार रहे हैं। आप ऐसा करके जो है मार दीजिए। ये देखिए हमारा प्लैंक है, इसी में ये जो है ऐसे घुसा रहता है, तो इसको सबसे पहले निकाल लेते हैं। नीचे इसके क्लिप रहती है निकालने के लिए, वो भी हम आपको आगे। दोस्तों चैनल को फिट करने के लिए आगे जहाँ से मोड़ी टच होगा वहाँ से आप 45 mm का निशान लगा लीजिए, ऊपर और नीचे की साइड, टॉप पे और बॉटम पे, जैसा कि हम लगा रहे हैं ऐसे जो है ये देखिए 45 mm का ऐसे जो दोस्तों लगा लीजिए। और जो है निशान दोस्तों दोनों तरफ लगा लीजिए और सीधा कंटिन्यू लगा लीजिए। दोस्तों सब लोगों का लगाने का अलग-अलग तरीका होता है, सब लोग एक जैसा नहीं लगाते हैं। हम कैसे फिटिंग करते हैं वो आइडिया आपको बता रहे हैं। तो हम दोनों तरफ पहले ऐसे टॉप पे और बॉटम पे दोनों पे 45 mm का निशान लगा लेते हैं। ये निशान क्यों लगाते हैं, कैसे लगाते हैं, आप video में बने रहेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ video को स्किप मत कीजिएगा, पूरा कंटिन्यू आप देखिए। जैसा कि ये देखिए लगा दिया हमने। दोस्तों इस तरह काम करने से थोड़ा सा इजी हो जाता है काम करने का तरीका। और यहाँ हमारा हाफ इंच तो ऊपर है ही। अब इसको दोस्तों एक पट्टे की मदद से जो है एक सीधा हम निशान लगा लेंगे। दोस्तों बेटर रहता है कि चैनल आगे पीछे ना हो, इसके लिए आप जो है वो जो 45 mm का निशान लगाए हैं नीचे ऊपर रख के ऐसे सीधा कंटिन्यू मार्किंग कर दें। मार्किंग थोड़ा दोस्तों कम कीजिएगा क्योंकि वो बाद में लैमिनेट पे छूटेगा नहीं, तो इसलिए थोड़ा हिसाब से करिए या तो पेंसिल से करिए, पेंसिल से करिए, थोड़ा बारीक करके करिए। एक तरफ का दोस्तों हमारा हो गया है दोस्तों, दूसरे तरफ भी ऐसे ही हमें कर लेना है। वो जो दोस्तों 45 mm वाला निशान है दोस्तों, चैनल का तीसरा जो होल रहेगा आगे से, उसमें ही उसी 45 mm पे ही हमें सीधा टाइट कर देना है दोस्तों। तो उससे क्या होगा कि सामने की तरफ तीन सूत या आधा इंच जो भी छूटेगा वो सॉफ्ट क्लोजिंग के लिए बहुत अच्छा होगा और चैनल के हेड को बहुत अच्छे से पकड़ के उसमें टच करेगा। जैसा कि आप आगे देखेंगे video में, इधर भी मार्किंग हमारा हो गया है।
अभी देखिए ये जो तीसरा होल है चैनल का, आपको उसी जो निशान लगाए हैं फोर्टी, फोर्टी फाइव एम एम का, बस उसी पे दोस्तों ऐसे टाइट कर देना है। आगे की तरफ आपको कुछ भी मेजरमेंट नहीं करना, बस सीधा उसी पे टाइट कर देंगे। और पीछे वाला भी जहाँ आ रहा है बस उस पे ही सीधा टाइट कर देना है। एक तरफ का दोस्तों देखिए हमने टाइट कर दिया है, हम्म। अब दूसरे तरफ भी टाइट कर देंगे। ये जो चैनल है इसको ही नीचे। तो दोस्तों ये जो थर्ड वाला होल है इसी से आप जो है ये 45 एम एम का, जैसा कि हम मेजर टेप में दिखा रहे हैं, उतना मालूम तो नहीं हो रहा है लेकिन 45 एम एम ही आप इसको रखिए। ये जो थर्ड वाला सामने की तरफ से थर्ड वाला होल है 45 एम एम जो मार्किंग हमने किया था उसी में आप उसको टाइट कर दीजिए और इस तरह से दोस्तों टाइट कर दीजिए और हमारा वो सेट हो जाएगा। इस तरह से दोस्तों हमने टाइट करके देखिए इसका ये जो है लगा दिया है स्लाइडर के ऊपर, और इधर भी आप लगा दीजिए। इसी तरह से दोस्तों हमें पूरा लगा लेना है। video में हम पूरा नहीं लगाते हुए दिखा सकते हैं क्योंकि video बहुत लंबा हो जाएगा, ऑलरेडी बहुत लंबा हो चुका है। तो जो काम का चीज़ था उसको मैंने video में दिखाया, बाकी स्किप कर दिया है। तो आप उसको जो है उसी के हिसाब से देखिए, मैंने तीन इसमें तीन उसमें, हमारा छः tandem है, छः को मैंने फिट कर लिया। आप भी इसी तरह फिट कर लीजिए, जो कि बहुत स्मूथली हो जाता है। तो कैसा लगा हमारा आइडिया लगाने का कमेंट में ज़रूर बताएं दोस्तों। ये देखिए ये ऊपर छः इंच वाला है, यहाँ एक बॉटल पुल आउट Hettich का ही है दोस्तों, और यहाँ भी हमने लगाया हुआ है। तो दोस्तों अब हमारा नंबर आ जाता है नीचे के प्लाई का लगाने के लिए, जो कि उसको भी लगा के हम दिखाएंगे, तो video में बने रहें। यहाँ दोस्तों नीचे ऊपर सब पूरा छः प्लाई लगने वाला है, इसका बैक साइड भी लगाएंगे तो वो सब भी दिखाएंगे। तो चलिए सबसे पहले इसको देख लेते हैं। तो दोस्तों इसको हमने लगा के लगा दिया है ऑलरेडी, क्योंकि video बहुत लंबा हो रहा था। तो इसको लगाना बहुत सिंपल है। आप ये जो देख रहे हैं ना एडजस्ट, इस चैनल से इस चैनल के एडजस्ट तक आपको मेजरमेंट कर लेना है। मेजरमेंट आपको एम एम में करना है। मेजरमेंट करके दोस्तों आपको उसको मेटने में कटिंग कर लेना है, जो कि कई तरह का साइज आ जाता है। इसमें आप देखेंगे बॉक्स के हिसाब से बदलता रहता है। 810 एम एम है, तो आप जब बॉक्स बनाएंगे दोस्तों तो उसमें कम ज़्यादा भी हो सकता है। और इसका थिकनेस दोस्तों 16 एम एम कंपनी कहती है, लेकिन हम 12 एम एम का लगाते हैं। 12 एम एम का प्लाई रहता है, 1 एम एम का नीचे लेमिनेट, 1 एम एम का ऊपर लेमिनेट, तो हो जाता है 14 एम एम। और नीचे से थोड़ा सा पैकिंग दे देते हैं। कुछ लोग दोस्तों 18 एम एम का लगा लेते हैं, तो उसमें झिर्री मारना पड़ता है नीचे से, जो कि वो रॉ मटेरियल ऊपर आ जाता है, इसलिए हम उसको नहीं लगाते हैं। तो आप हो सके तो ऐसा पैकिंग भी कर सकते हैं, झिर्री भी मार सकते हैं, नहीं तो आप ऐसा भी सोलह एम एम का भी लगा के कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और ये दोस्तों पीछे का जो प्लैंक है, इसको दोस्तों पहले ही लगा लीजिए। निम्मी और Hettich, निम्मी में और स्लिक में और सब में दोस्तों ये ऊपर से लग जाता है, लेकिन ये Hettich में दोस्तों पहले ही लगाना पड़ता है, उसके बाद प्लाई लगता है। और इसको सामने की तरफ से एकदम बिल्कुल लेवल रखिएगा दोस्तों, नहीं तो ये मोहड़ी में ऊपर से गैप आ जाएगा, जो हेड रहेगा और जो बैक साइड तो इसमें गैप आ जाएगा। तो इसका साइज कुछ साढ़े पाँच इंच या पौने छः इंच होगा, तो इसको भी चेक कर लीजिए। एक बार हम चेक कर लेंगे इसको कितना है, साढ़े पाँच इंच है दोस्तों। ये देखिए साढ़े पाँच इंच है। इसका डीप दोस्तों हमने कट कर लिया है, ये देखिए हमने इसको दोस्तों यहाँ भी सोलह एम एम का लगता है, लेकिन मैंने अठारह एम एम का ले लिया है, क्योंकि वो आगे से गैप हो जाएगा तो ठीक नहीं रहेगा, इसलिए एटीन एम एम का हमने ले लिया है, क्योंकि बैंडेज बैंड हो जाता है दोस्तों, बैंड होने का चांस रहता है, तो इसलिए मैंने एटीन एम एम का ले लिया है। तो इसको भी मेजरमेंट कर लेंगे इसके अंदर साइड से, अंदर साइड का कितना है, और उसको भी आप मेटने में आराम से कट करके इस तरह से बैठा लीजिए। तो दोस्तों ये मैंने खांचा पीछे देखा होगा आपने मारा है हमने, क्योंकि थोड़ा सा सामने की तरफ से वो बाहर आ रहा था, क्योंकि सोलह एम एम का प्लाई लगता है, तो अठारह एम एम का लगाते समय वो थोड़ा सा बाहर आ जा रहा था, जैसा कि आप नीचे देख पा रहे हैं, ऐसे मैंने फिट किया है, वो पीछे का साइड है, तो इसको मैंने थोड़ा सा इसमें खांचा मार दिया है। ये सोलह एम एम है, ये अठारह एम एम है, तो थोड़ा सा बाहर हो रहा था दो एम एम, तो दो एम एम मैंने खांचा मार दिया है, ताकि ये पीछे से भी लेवल हो जाए और सामने से यदि देखेंगे उस तरफ से, तो उस तरफ से भी अभी स्क्रू टाइट होने के बाद एकदम लेवल हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसा भी आप कर सकते हैं, और दोस्तों इसमें नहीं तो ट्वेल्व एम एम का भी लगा सकते हैं, लेकिन फिर इसमें पैकिंग देना पड़ेगा, तो आप बेटर है आप अठारह एम एम का प्लाई ही लगाएं, नहीं तो सोलह एम एम का है तो सोलह एम एम भी लगाएं। इसको लगाने के लिए दोस्तों इसके पीछे दो होल दिया रहता है, बस आपको इसको पकड़ के उसमें सीधा टाइट कर देना है दोस्तों, स्क्रू को आसानी से वो बैठ जाता है। लेकिन ऊपर से दोस्तों थोड़ा सा प्रेशर रखिए ताकि बैक साइड में वो टच रहे। इस तरह से आप दोस्तों इसको लगा सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों दोनों तरफ से आप जो है फिट कर लीजिए। इसी तरह से दोस्तों सब बैग में लगेगा और पीछे का हेड भी लगेगा, सिर्फ सामने वाला जो ये देखिए एकदम लेवल हो गया दोस्तों, जो कि थोड़ा सा फिनिशिंग और आ जाता है और लुक भी इसका बढ़ जाता है। इसी तरह इधर भी टाइट कर लेंगे हम। तो दोस्तों कैसा लग रहा है हमारा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं, अपने दोस्तों में शेयर करें। वीडियो पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए यहाँ भी ऐसे हमें टाइट कर लेना है। दोस्तों tandem fitting में बहुत सारा कंपनी का आता है, लेकिन ये Hettich का थोड़ा सा अलग होता है, निम्मी का भी अलग होता है और इवको का भी। निम्मी इवको ये सब थोड़ा सा सेम ही रहता है दोस्तों, लेकिन Hettich का अलग होता है, लेकिन ये ब्रांडेड कंपनी है दोस्तों। अब इसको हमें फिट कर लेना है, जो कि लगाने के लिए जो है दोनों रॉड बाहर निकालना और इसके ऊपर सीधा सीधा रख देना है।
जैसा कि आप देख रहे हैं। इसमें दोस्तों ज़्यादा टाइम लग गया इसलिए क्योंकि आपको हम दिखा रहे हैं, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग गया, नहीं तो इसको करने के लिए दोस्तों उतना समय नहीं लगता है। पाँच मिनट, दस मिनट समय लगता है दोस्तों। पूरा चैनल एक ही बार बांध लीजिए, पूरा प्लाई एक ही साइज़ का कट कर लीजिए और फटाफट फिट करके आप लगा दीजिए। दोस्तों इसके जो हेड रहेगा दोस्तों हम दूसरे video में दिखाएंगे, क्योंकि video ऑलरेडी तेरह चौदह मिनट का हो चुका है। तो दोस्तों उसको हम दूसरे video में लगा कर दिखाएंगे। देखिए ये पूरा लग चुका है दोस्तों, इधर भी लग चुका है। तो कैसा लगा हमारा video कमेंट में ज़रूर बताएं, अपने दोस्तों में शेयर करें और video को लाइक भी करें। video देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।